अभी भाषण में राष्ट्रपति कहता है सी ए ए के बाद में एन आर सी आएगी। आठ बार बोलता है गृह मंत्री कि सी ए ए के बाद एन आर सी आएगी, और सड़क पे मोदी बोलता है रामलीला मैदान में मोदी लीला में कि भैया एन आर सी नहीं आएगी, और बाद में तोता की तरह वो होम मिनिस्टर बोलता है। लेकिन आपने देखा गृह मंत्रालय की वेबसाइट पर है, बहुत साफ साफ है कि बिल्कुल सी ए ए के बाद एन आर सी आएगी और N P R N R C का एक बड़ा हिस्सा है। हमें ये किसी भी कीमत पे ना सी ए ए मंजूर है। हमारे देश की धर्मनिरपेक्षता, हमको उसमें किसी प्रकार की छेड़छाड़ स्वीकार नहीं है। संघ परिवार को इसे वापस लेना पड़ेगा। ये असंवैधानिक तरीके से हमारे संविधान की आत्मा की हत्या की गई है। दो, एन पी आर में जो शर्तें आपने रखी ये हमें मंजूर नहीं है। और तीसरी बात, जिस देश के मतदाताओं ने आपको चुना, उनके मतदाता के अधिकार, उनके नागरिकता के अधिकार, उनके पासपोर्ट के अधिकार, उनके राशन कार्ड के, उनके पैन कार्ड के सब अधिकार अगर आप छीन रहे हो, जनता देख रही है, समझ रहे मोदी जी तुम्हारे पूरे कुनबे के उल्टे दिन आने वाले हैं। क्यों आने वाले हैं? देश क्या मांग रहा है? हमारे देश में चौदह करोड़ बेरोजगार डिग्री लेके घूम रहे हैं, कटोरा लेके नौकरी नहीं मिल रही है। लाखों लाख सरकारी कर्मचारी सरकारी संस्थानों में ड्यूटी कर रहे हैं, उनको वेतन नहीं मिल रहा, आत्महत्या कर चुके हैं बी एस एन एल के कर्मचारी। हमारे देश के उद्योगों पर ताले लग रहे हैं, उद्योगपति का पैसा नहीं है, व्यापारी आत्महत्या कर रहे हैं। और हमारे देश की बेटियां गैंग रेप और जिंदा जलाने के पीड़ित हो रही हैं। और देश के जो गरीब गुरबा का बच्चा पिछले सात दशक से पढ़ लिख कर I A S I P S बनता आ रहा था, उसकी फीस बढ़ोतरी का भी खेल कर रहे हैं। मतलब क्या हो रहा है? सीमा आप नहीं बचा पा रहे, बेटी आप नहीं बचा पा रहे, बेरोजगारों को रोजगार आप नहीं दे पा रहे, व्यापार आप नहीं बचा पा रहे, उद्योग आप नहीं बचा पा रहे। अब आपने काले जादू करना मोदी बंद करो, लोग तुम्हारा बिस्तर बंद करने वाले हैं। धन्यवाद।
आवाज दो हम एक हैं, आवाज दो हम एक हैं, आवाज दो हम एक हैं, आवाज दो हम एक हैं। जंग की शुरुआत है जब तक चले हम एक हैं। जंग की शुरुआत है जब तक चले हम एक हैं। ये सिसकती रात जब तक हंस न दे हम एक हैं। ये सिसकती रात जब तक हंस न दे हम एक हैं। जब तलक उड़ते परिंदे खोज ना ले आसमां, जब तलक उड़ते परिंदे खोज ना ले आसमां, मैं कहूँ हम एक हैं, तू भी कहे हम एक हैं। आवाज दो हम एक हैं, आवाज दो हम एक हैं। अब अगर लड़ना है तो लड़ते रहेंगे उम्र भर, अब अगर लड़ना है तो लड़ते रहेंगे उम्र भर।
और लड़ने के लिए बढ़ते रहेंगे उम्र भर, और लड़ने के लिए बढ़ते रहेंगे उम्र भर। झूठ की दीवार से पर्दा हटाने के लिए, झूठ की दीवार से पर्दा हटाने के लिए, सच बताने के लिए हम एक थे, हम एक हैं, आवाज दो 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 हम एक हैं।
जामिया मिलिया इस्लामिया में ये एक बड़ा प्रोटेस्ट हो रहा है जिसमें हज़ारों की तादाद में यहाँ पर लोग मौजूद हैं। और आइए हम कुछ लोगों से बात करते हैं और जानना चाहते हैं कि आज क्या हुआ।
नमस्कार। आज जामिया मिलिया के छात्र और बहादुर छात्र और छात्राएं देश में संविधान को बचाने के लिए उन्नीसवें दिन संघर्ष के दौर में मैं Bhupendra Rawat आज जन संघर्ष वाहिनी भारतीय किसान मजदूर संयुक्त यूनियन से इस आंदोलन का समर्थन करने और यहाँ की बहादुर छात्र और छात्राओं को सैल्यूट करने आया हूँ। हमारे देश के अंदर बहुत तीन चार चीजें मैं आपको नागरिकता से लेकर के एन आर सी और एन आर पी तक आपको बताना चाहता हूं कि इसमें खेल क्या है। हमारे देश में चुनाव आयोग के द्वारा नब्बे करोड़ मतदाता पहचान पत्र जारी किए गए, जिन मतदाता पहचान पत्रों के बूते हमारे देश में सरकार चुनी गई। ये नालायक सरकार हमारे देश के चुनाव आयोग के औचित्य पर को प्रश्न चिन्ह लगा चुकी है। ये कहती है कि उन लोग नागरिक नहीं हो सकते हैं जो नब्बे करोड़ लोग चुनाव आयोग से मतदाता पहचान पत्र धारक हैं। हमारे देश में बायोमेट्रिक्स पूरी वैज्ञानिक पद्धति से एक करोड़ बीस लाख लोग लोगों को एक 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 सौ बीस करोड़ लोगों को सॉरी एक सौ बीस करोड़ लोगों को आधार कार्ड दिया गया, उनको भी ये भारत की नागरिकता नहीं मानते। जिनके पास राशन कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, पैन कार्ड है, उनको भी ये भारत का नागरिक नहीं मानते हैं। इससे क्या क्या नुकसान मेरे देश में होने वाला है। मेरे भारत में तीस करोड़ लोग भूमिहीन हैं और तीस करोड़ लोगों के पास अगर मतदाता पहचान पत्र होगा, उनके पास वोटर I D जिसको बोलते हैं, उनके पास पैन कार्ड होगा, राशन कार्ड होगा, ड्राइविंग लाइसेंस होगा, उनको भारत का नागरिक नहीं माना जाएगा। ये एन पी आर में तय है। पहली बात। दूसरी घटना बताता हूं। मेरे भारत में पंद्रह करोड़ लोग, जो आपने देखा लोहार, गडरिया लोहार, घुमंतु, बंजारे, तमाम पशुपालक, पंद्रह करोड़ लोग घुमंतु जाति के लोग हैं, उनके पास भी संभावनाएं मुझे कम दिखती हैं। एक करोड़ सत्तर लाख लोग मेरे भारत में भू भू बेघर लोग हैं, उनके पास घर नहीं है, उनके सामने भी सवाल खड़ा होगा। और आठ करोड़ तैतालीस लाख मेरे देश में आदिवासी हैं। मैं ये गणना क्यों बताना चाह रहा हूं?
हमारे देश के अंदर उन्नीस सौ सत्तर का सरकारी आंकड़ा कहता है कि छियासठ प्रतिशत लोग, सौ में छियासठ लोग निरक्षर थे। छियासठ फीसदी वयस्क लोगों के पास स्कूल के सर्टिफिकेट होंगे, इसकी कोई गारंटी नहीं है। हमारे देश में सत्ता के शिखर पर बैठे नरेंद्र मोदी जो अपने को ग्रेजुएट बताते हैं, उनकी साइंस की डिग्री। और इसके अलावा मैं बताना चाहता हूं, लाखों लोग प्रतिवर्ष नदियों में बाढ़ में बह जाते हैं, उनका सामान सब कुछ डूब जाता है। मोदी जी के यहाँ तो बाढ़ भी नहीं आई, इनकी डिग्री कहाँ चली गई? इनके साथ में एक महिला है मंत्री, उसके पास दसवीं का मार्कशीट नहीं है, वो भी बाढ़ में नहीं डूबी है। तो एक मैं आप सब लोगों से आग्रह करता हूँ, दर्शकों से, कि मेरे भारत में तीस करोड़ जो भूमिहीन है, वो हिंदू भी है, मुसलमान भी है, सिख भी है, बौद्ध भी है, जैन भी है और वह नास्तिक भी है। अब मुझे बताइए, स्कूल के सर्टिफिकेट उनके पास नहीं है और जमीन भी उनके पास नहीं है। आपको पता होगा, एक इनका बाबा होता था गोलवलकर, गोलवलकर ने कहा ईसाई और शूद्रों का वोट का अधिकार छीन लो, तो संघ परिवार उस ओर बढ़ रहा है, हमारे देश में गरीबों का वोट छीनने का षड्यंत्र कर रहा है। इसको बोलते हैं नागरिक अधिकार। मैं दूसरा प्रभाव बताना चाहता हूं, आजादी के बहत्तर साल में हमारे भारत के लोग भारत के पासपोर्ट के बूते संसार के विभिन्न देशों में जाकर तीन करोड़ दस लाख लोग नागरिकता हासिल कर चुके हैं। ये फर्जी डिग्री वाले गिरोह ने क्या कर दिया? हमारा देश, हमारे देश के द्वारा जारी किए गए पासपोर्ट की मान्यता को खारिज कर दिया। अब आप कल्पना कीजिए, जो तीन करोड़ दस लाख लोग विश्व के विभिन्न देशों में निवास कर रहे हैं, वहां की नागरिकता हासिल कर चुके हैं, उनकी नागरिकता पर सवाल खड़े कर चुका है। हमारे तीन करोड़ दस लाख एन आर आई की इस इन लोगों ने अपमान किया। एक करोड़ पिचहत्तर लाख लोग हमारे भारत के काम पर गए हुए विभिन्न देशों में, उनकी नागरिकता भी खतरे में पड़ चुकी है, क्योंकि पासपोर्ट पर के जिस पासपोर्ट के बूते आप विदेशों में नौकरी कर रहे हैं, उस पासपोर्ट की नागरिकता पर सवाल खड़ा कर चुका है मोदी सरकार। और मैं एक बात जानना चाहता हूं, अगर ये चार करोड़ पिचासी लाख लोगों को वो सारे के सारे देश बहिरंग भेज दें, उनका कितना योगदान है? उन्नीस सौ दो हजार अठारह में उनासी अरब अमेरिकी डॉलर हमारे विदेशों में कमाई करके इस तबके ने हमारे भारत में भेजे। ये आर्थिक स्रोत का एक बड़ा जरिया है। और चार करोड़ पिचासी लाख लोगों को रोजगार अगर वो वापस आते तो इतने मौके कम मिलते। उन्होंने चार करोड़ पिचासी लाख लोगों के लिए रोजगार का जरिया भी छोड़ा। हमारे देश में दूसरी दशा पहुंच चुकी है। ये क्यों हो रहा है देश के अंदर, समझना पड़ेगा। हमारे देश के अंदर और दुनिया में मुसलमान सूदखोरी नहीं करते हैं, ये इस्लाम में वर्जना माना गया है, अपराध माना गया है। तो मोदी ने, मोदी सरकार मतलब संघ की सरकार, मोदी तो प्यांदा है, संघ की सरकार ने क्या क्या पाप किए।
हमारे देश में मुसलमानों को सूदखोर बनाने के लिए और अपने चहेतों का काला धन सफेद करने के लिए प्रचलन में जो नोट थे हजार और पांच सौ के, उन्हें खारिज कर डाला। हमारे देश में देश के व्यापार उद्योग को चौपट करने और विदेशियों की कंपनियों को बुलाने के लिए जो हमारे देश में टैक्स पद्धति थी उसको खारिज करके जी एस टी में तब्दील कर डाला। और इसका नुकसान क्या हुआ? हमारे देश के अंदर जी डी पी एक पॉइंट पांच पर पहुंच चुकी है, जिसको कहते हैं वेंटिलेटर पर। पता नहीं बीसों साल में देश निबर निकल पाएगा कि नहीं, इसकी मुझे जानकारी नहीं है। मैं ये बताना चाहता हूं, अभी ये जो कवायद है ये क्या हो रही है, ये तीसरी बात हो रही है। मैं आपके दर्शकों को बताना चाहता हूं, अभी भारत में पासपोर्ट का नया डिजाइन तैयार हुआ जिस पर कमल मार्का है, और वो कमल मार्का संघ परिवार की भाजपा का चुनाव चिन्ह है। वो कह रहे हैं हमने इसको इसलिए किया क्योंकि हम हमारे देश में फर्जी पासपोर्ट बनते थे, तो फर्जी पासपोर्टों को बचाने के लिए कमल का ही चिन्ह मिला था क्या? तो कमल सदैव कीचड़ में खिलता है और ये संघ परिवार मेरे पूरे भारत को कीचड़ बनाने जा रहा है। ये बात मैं देश के साढ़े देश और दुनिया में साढ़े छह करोड़ पासपोर्ट धारकों को बताना चाहता हूं कि ये तबाही हमारे देश के अंदर इसलिए कर रहे हैं, इनको पिछली सरकारों के समय जारी किए गए पासपोर्ट स्वीकार नहीं है। क्यों स्वीकार नहीं है? मोदी गए थे हौडी मोदी करने के लिए और वहां पर उनको सुनना पड़ा कि तुम गांधी और नेहरू के देश से आए हो, और ये शर्म के मारे मोदी ने गांठ बांध ली है कि मैं तुम्हारे जमाने के प्रचलन के नोट, टैक्स पद्धति, तुम्हारे जमाने में जारी किए गए पासपोर्ट तो खारिज करूंगा करूंगा, मैं भारत के लोगों की नागरिकता को छीनने का काम करूंगा। तो मैं अब आपके माध्यम से दर्शकों को सवाल करना चाहता हूं, जो दर्शक मित्र ये मानते हो कि तीस करोड़ भूमिहीनों के पास कोई सबूत नहीं आने वाला है कि वो देश के नागरिक हैं कि नहीं, उन तीस करोड़ लोगों की नागरिकता बचाने के लिए आपको एकजुट होना पड़ेगा। हमारे पंद्रह करोड़ जो घुमंतु जाति के लोग हैं उनकी नागरिकता को बचाने के लिए आपको एकजुट होना पड़ेगा। एक करोड़ सत्तर लाख जो बेघर लोग हैं उनकी नागरिकता को बचाने के लिए आपको एकजुट होना पड़ेगा। और सबसे बड़ी बात है, जो हमारे देश के तीन करोड़ दस लाख विदेशों में नागरिकता हासिल कर चुके हैं उनके सम्मान को बचाने के लिए आपको एकजुट होना पड़ेगा। और एक करोड़ पिचहत्तर लाख लोग जो विदेशों में रोजगार करके देश को धनवान बना रहे हैं उनके सम्मान के लिए आपको एकजुट होना पड़ेगा। और मैं आपके माध्यम से एक बात बताना चाहता हूं, ये खेल क्या है?
हमारे देश के अंदर दो किस्म के लोग हैं, एक जो संघ के विधान के साथ हैं वो मुट्ठी भर लोग हैं, और जो संविधान के साथ है पूरा भारत एकजुट है। और भारत के साथ विश्व में जितने भी हमारे एन आर आई हैं वो सब, और जो छात्र विदेशों में पढ़ रहे हैं वो सब भी हमारे साथ इकट्ठे हैं। मैं इसके लिए बधाई देता हूं जामिया की बहादुर छात्रा और छात्राओं को, जिनको गेट तोड़ करके लाठी डंडे गोली और अंदर जाकर के पीटा गया, लेकिन संघ परिवार की लठायत बने गुंडे हमारे जामिया के छात्र बहादुर छात्रा छात्राओं को भयभीत नहीं कर पाए। वो न केवल डटे हुए हैं अपने कॉलेज के बाहर, लेकिन जब घोषणा करते हैं उसी दिन वो दिल्ली में संसद की चौखट पर भी चुनौती देते हैं। मैं ये बात इसलिए कहना चाहता हूं, अब देश दो धड़ा में बढ़ चुका है। एक बाबा साहेब की अध्यक्षता में बने हुए संविधान के साथ भारत खड़ा है, और दूसरे देश के कायर लोग संघ के विधान के साथ जाने की बात कर रहे हैं। पर मैं एक बात और आपके इस माध्यम से कहना चाहता हूं, संघ परिवार का तो डी एन ए हमारे देश के खिलाफ था। देश की आज़ादी की जंग में भी ये कंपनी सरकार के साथ थे। आज़ादी के सत्तर वर्ष बाद भी आज ये देश के आम लोगों के खिलाफ और कंपनी सरकार के प्रावधानों के साथ हैं। लेकिन कुछ पढ़ा लिखा मास मूर्ख तबका भी इनके बहकाव में आ रहा है। उनसे मैं आग्रह करना चाहता हूं कि तुम्हारे बाप दादा की डिग्री का क्या होगा। और एक बहुत बड़ी आबादी जो बांग्लादेश से और पाकिस्तान से विभाजन, बांग्लादेश नहीं कहूंगा, पाकिस्तान से विभाजन के बाद भारत में आई थी, उस उसमें उनके माता पिता कहाँ पैदा हुए होंगे, उनके बच्चों को कैसे जानकारी हो सकती है, क्योंकि कईयों का बड़ी संख्या में इसमें लाखों लाख लोगों की अब तक देहांत हो चुका है आयु दोष के कारण। ऐसी दशा में आप समझ लीजिएगा कि बड़ा तबका वो भी है जो पाकिस्तान के विभाजन के बाद वहां से भारत में आया। ऐसे रिफ्यूजी परिवार के लोगों के लिए भी अपने माता पिता का जन्म स्थान और डिग्रियां ढूंढ पाना कतई संभव नहीं होगा। और आज भी छब्बीस फीसदी लोग निरक्षर हैं। इसलिए मैं आप सब लोगों को ये आग्रह करता हूं कि ये संघ की सरकार जो हमारे देश के लोगों की नागरिकता पर सवाल खड़े कर रही है, इसकी नागरिकता के सवाल खड़े करने वाले पूरे संघ परिवार को आपने खारिज करना है, जैसे झारखंड में हुआ। मैं आप सब लोगों से उम्मीद करता हूं कि इस देश में देश के आम नागरिकों को बचाने के लिए, देश के संविधान की हिफाजत के लिए और संघ के विधान को खारिज करने के लिए आप सब लोग जामिया मिलिया के छात्रों के साथ एकजुट होंगे। इसी सब बात के लिए जय जवान जय किसान और आज के युवाओं को धन्यवाद।
सर मेरा आपसे सवाल है, आप जामिया में हैं और जिस जामिया मिलिया इस्लामिया और ए एम यू में जिस तरीके से पुलिस का अटैक हुआ है और यूपी यूपी में बदला ले रहे हैं। योगी पुलिस की जो बर्बरता दिखाई गई उस पर आप क्या, आपको क्या?
देखिए, मैं आपने जो कहा रहमान, मैंने पैंतीस दिन दिल्ली कंझावला में डी एम ऑफिस पर ताला लगवाया, पैंतीस दिन। दो हज़ार आठ का जिक्र मैं करना चाहूंगा। कोई लाठी और डंडा नहीं चला। आपने एक नाम सुना होगा, कामनी ला जज हैं। कामनी ला ने आदेश किया था किसी भी कीमत पर लोकतंत्र में ब्लैकमेलिंग का अधिकार नहीं दिया जा सकता, और हमने कहा हम जो कुछ कर रहे हैं इसके लिए सरकार ने हमको बाध्य किया और हम अदालत के आदेश का सम्मान करते हैं। लाठियां नहीं चली थी, क्यों? तब डेमोक्रेटिक सरकार थी, लोकतंत्र को मानने वाली सरकार थी, कांग्रेस यू पी ए की सरकार थी। आज अलोकतांत्रिक लोग हैं, आपको समझना पड़ेगा। मैं आपको बताना चाहता हूं, मैं बधाई देता हूं जामिया के छात्र और छात्राओं को। मैं जहां जहां मुझे अवसर मिला मैंने हर जगह जिक्र किया जामिया के छात्रों की बहादुरी का। लेकिन मैं दावे के साथ में कह सकता था और कहता रहा हूं कि जामिया मिलिया के छात्र हिंसक नहीं हो सकते, उपद्रवी नहीं हो सकते हैं। मैं तो बधाई देता हूं हमारे देश के अंदर जो आपने सवाल किया, संजीव भट्ट जैसा निर्दोष आज जेल में है, ईमानदार जज लोया मारा गया आपके सामने है। अभी चीफ जस्टिस जो रिटायर हुए सुप्रीम कोर्ट में बलात्कार का मामले में फंसाया गया। ये जो पूरा घटनाक्रम है इसको थोड़ा समझना पड़ेगा कि पुलिस में भी कुछ ईमानदार पुलिसकर्मी हैं और कुछ कुछ लोग निश्चित तौर पर मुझे लगता है कि पुलिस की वर्दी में पुलिस में संघ के गुंडे भी भर्ती हैं। ऐसा कैसे संभव हो सकता है? क्या मतलब होता है? आप देखिए जामिया के अंदर कितनी दूर बस जलाई गई, यहां आकर के गेट तोड़ा गया, चौकीदारों को पीटा गया, अंदर जा करके लाइब्रेरी के दरवाजे तोड़े गए, छात्र और छात्राओं को बेरहमी से पीटा गया, जो दैनिक क्रिया के लिए शौचालय में थे उनको भी पीटा गया। और फिर आपने देखा मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ में वहां क्या दशा हुई, वहां का भी गेट तोड़ा गया। वहां यही नहीं, जिन छात्रों को पकड़ा गया उनको हिरासत में लेने के बाद हाथ पैर तोड़े गए। और पहली बार मैंने देखा, मैं सामाजिक जीवन में तैंतीस साल से ज्यादा का जीवन है, मैंने पहली बार देखा कि पुलिस की वर्दी पहने हुए गुंडे जामिया मिलिया के बाहर खड़े स्कूटर मोटरसाइकिल को तोड़ रहे थे। पुलिस की वर्दी में गुंडे सी सी टी वी कैमरे तोड़ते हुए दिखे। पुलिस की वर्दी में पश्चिम उत्तर प्रदेश में घरों में घुस करके बच्चों को, महिलाओं को, वृद्धों को बेरहमी से मारते हुए, मुझे शर्म और अफसोस की बात है जो आपने सवाल किया ये बहुत। और आखिरी बात, मैंने मेरे जीवन में कभी नहीं सुना कि प्रदर्शनकारी ने गोली चलाई और प्रदर्शनकारी मारे जाते रहे हो। मैं आ, सदफ जफर का जिक्र करना चाहूंगा। उसने लखनऊ में एक काम किया, वो लाइव कर रही थी, उसने पुलिस अधिकारियों से कहा कि पांच छह लोगों के बैग फाइल बैग बैग में पत्थर हैं, और उसका इतना बोलना क्या हुआ, पुलिस अधिकारियों को ना नागवार गुजरा और सदफ को उठा करके पीटा गया, थाने में बंद करके जेल में डाला गया।
और दूसरी घटना, जब सदफ जफर ने पांच लोगों को बैग में पत्थरबाजों को देखा है, उनकी शिकायत की, तो कौन नहीं कह सकता है कि गोली चलाने वाले कट्टेबाज इसी पुलिस के लोग हो, उसी संघ के गुंडे हो। मैं आ, मैं तो हैरान हूं, मैं सुप्रीम कोर्ट में बैठे जजों के व्यवहार से, उनके रवैये से हैरान हूं। धृतराष्ट्र से भी ज्यादा खराब रवैया इन लोगों का है। अरे न्याय अदालत में बैठे हो, मैं सड़क में मैं बहुत परेशान हूं वो सब वीडियो को देखने के बाद, मतलब हैरान हो रहा हूं मैं। आपने देखा हमारे देश में संसद के अंदर बोलता है भाजपा का सांसद अरुणाचल में कि सीमा पर कब्जा हो चुका है, तब तो सेना प्रमुख बिपिन रावत कुछ नहीं बोलता। और हम संविधान अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, हमारे देश का बच्चा, बूढ़ा, जवान, किसान, मजदूर सड़कों पर खड़ा हो रहा है अपने संविधान की आत्मा को बचाने के लिए। हमारे संविधान के प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्षता है, जिसकी असंवैधानिक तरीके से मोदी सरकार ने संसद के अंदर हत्या की है, और उस हत्या के खिलाफ हम तब तक लड़ते रहेंगे जब तक ये नागरिक संशोधन कानून वापस नहीं लिया जाता। और जो ये एन आर सी का नाम बदल करके N R N P R कर रहे हैं और हमारे देश के लोगों को ऐसे घुमा फिरा कर फंसाने का खेल कर रहे हैं, ये हमको मंजूर नहीं है। पर मैं सुप्रीम कोर्ट में बैठे जजों से भी आग्रह करना चाहता हूं कि बहुत हो गया। अरे कायरों की तरह मौत तो आनी है, स्वाभाविक मौत में मरता है इंसान, तो कायरों की तरह मरने की बजाय, डरने की बजाय उनको खुले रूप में सामने आना चाहिए। कितनी बड़ी विचित्र स्थिति है कि थल सेना प्रमुख हमारे देश के आंतरिक मामले में बोलता है, अरुणाचल के मामले में साइलेंट रहता है। तो ये सोचना और समझना पड़ेगा। मैं व्यक्तिगत तौर पर यह मानता हूं और अनुभव के आधार पर भी कि ये हत्याएं योजनाबद्ध तरीके से की गई हैं। और आखिरी बात यह कहना चाहता हूं, संघ परिवार के मुखिया एक अक्टूबर को ऐलान कर चुका है मोहन भागवत, मैं हिंदू राष्ट्र से कम कुछ स्वीकार नहीं है। आप समझ लीजिएगा, उसको समझना पड़ेगा। और जो उसका ऐलान है, धीरे धीरे सब लोग उसकी जाल में फंस रहे हैं। कुछ लोग तोता वहां बैठे हुए हैं, मैं नाम नहीं लूंगा, मंत्रालय में बैठे हुए हैं, वो कह रहे हैं हमको मंजूर नहीं है, तो बाहर आ जा भैया हमारे साथ। लेकिन तुमको मलाई भी चाहिए और संघियों का हिंदू राष्ट्र भी चाहिए। ये हमारे देश में, हमारा देश धर्मनिरपेक्ष देश है। संसार के अंदर जो भी देश सांप्रदायिकता के आधार पर बने हैं, जो देश धर्म के आधार पर चल रहे हैं, उन सब का विनाश विश्व में दिख रहा है। और जो लोग उदारवादी देश हैं, जहां सांप्रदायिक सौहार्द है, जहां धर्मनिरपेक्षता है, वो देश के विश्व के शक्तिशाली देश हैं। हमारे देश को कबीलाई युग से और इस लोकतांत्रिक युग में आने में बहुत अरसा लगा है। मैं संघ परिवार को सद्बुद्धि देता हूं, संघ परिवार को सद्बुद्धि आनी चाहिए। ये तो ऐसा कायर कायरों का गिरोह है। पूरे संसार में, भारत में जितनी जाति हैं, उन जातियों में से मोहन भागवत का जो कुनबा है, इसका किसी से डी एन ए मैच नहीं करता।
हिंदू से, मुसलमान से, सिख से, ईसाई से, बौद्ध से, जैन से, किसी से नहीं मिलता। और ये संघियों का नेता है, वो खुश है कि भैया हिंदुओं का नाम लो। हम इसलिए कहना चाहते हैं कि इस बात को आपको मानना पड़ेगा, ये पूरी कवायद एक हत्या का सीरीज ऑफ हत्या का इन्होंने किया है। अब वो बैक फुट पर आए। जामिया मिलिया के छात्रों का जो आंदोलन चल रहा है, पूरा विश्व का समर्थन मिल रहा है उसको लेकर के, लेकिन हम उस ट्रैक में फंसने वाले बिल्कुल नहीं हैं। ये बड़ा मामला ये है कि अब आपने N C R N R C को एन पी आर कर दिया। और मैं इस पर एक बात कहना चाहता हूँ, सॉरी मेरी जबान फिसल गई थी क्योंकि वो दूसरा मसला मतलब आपने एक चीज़ देखी, अभी भाषण में राष्ट्रपति कहता है सी ए ए के बाद में एन आर सी आएगी। आठ बार बोलता है गृह मंत्री कि सी ए ए के बाद एन आर सी आएगी, और सड़क पे मोदी बोलता है रामलीला मैदान में मोदी लीला में कि भैया एन आर सी नहीं आएगी, और बाद में तोता की तरह वो होम मिनिस्टर बोलता है। लेकिन आपने देखा गृह मंत्रालय की वेबसाइट पर है, बहुत साफ साफ है कि बिल्कुल सी ए ए के बाद एन आर सी आएगी और N P R N R C का एक बड़ा हिस्सा है। हमें ये किसी भी कीमत पे ना सी ए ए मंजूर है। हमारे देश की धर्मनिरपेक्षता, हमको उसमें किसी प्रकार की छेड़छाड़ स्वीकार नहीं है। संघ परिवार को इसे वापस लेना पड़ेगा। ये असंवैधानिक तरीके से हमारे संविधान की आत्मा की हत्या की गई है। दो, एन पी आर में जो शर्तें आपने रखी ये हमें मंजूर नहीं है। और तीसरी बात, जिस देश के मतदाताओं ने आपको चुना, उनके मतदाता के अधिकार, उनके नागरिकता के अधिकार, उनके पासपोर्ट के अधिकार, उनके राशन कार्ड के, उनके पैन कार्ड के सब अधिकार अगर आप छीन रहे हो, जनता देख रही है, समझ रहे मोदी जी तुम्हारे पूरे कुनबे के उल्टे दिन आने वाले। क्यों आने वाले हैं? देश क्या मांग रहा है? हमारे देश में चौदह करोड़ बेरोजगार डिग्री लेके घूम रहे हैं, कटोरा लेके नौकरी नहीं मिल रही है। लाखों लाख सरकारी कर्मचारी सरकारी संस्थानों में ड्यूटी कर रहे हैं, उनको वेतन नहीं मिल रहा, आत्महत्या कर चुके हैं बी एस एन एल के कर्मचारी। हमारे देश के उद्योगों पर ताले लग रहे हैं, उद्योगपति का पैसा नहीं है, व्यापारी आत्महत्या कर रहे हैं। और हमारे देश की बेटियां गैंग रेप और जिंदा जलाने के पीड़ित हो रही हैं। और देश के जो गरीब गुरबा का बच्चा पिछले सात दशक से पढ़ लिख कर I A S I P S बनता आ रहा था, उसकी फीस बढ़ोतरी का भी खेल कर रहे हैं। मतलब क्या हो रहा है? सीमा आप नहीं बचा पा रहे, बेटी आप नहीं बचा पा रहे, बेरोजगारों को रोजगार आप नहीं दे पा रहे, व्यापार आप नहीं बचा पा रहे, उद्योग आप नहीं बचा पा रहे। अब आपने काले जादू करना मोदी बंद करो, लोग तुम्हारा बिस्तर बंद करने वाले हैं। धन्यवाद।